सलाम और नमस्कार रूस्तों, वल्कम टो मोटरक्सिम, आइस वीडियो में हम लोग 14 ऐसे नेकेड स्ट्रीट बाइक्स के बारे में देखने आले हैं, जिनकी और प्राइस देड़ लाके अंदर आती है, ये वीडियो दो पार्ट में होगा, पहला पार्ट में हम लोग फर्स से बाइक्स के बारे में डिसक्स करेंगे, तो देरना करते हुए जसे और बढ़ते वीडियो की तरफ बिना किसी एका में चाले किये, तो फिर देखते आगे, नमबर वन, बजाज पलसर नस 125, अभी रिसाइंटी बजाज ने अपनी सबसे कम कैपसेटी की, नेकेड स्ट्रीट इस बाइक का लाउच किये है, नस 125, इस बाइक का डिजाइन, नस 200 जैसा ही है, मुस्कुलर और पर्की है, इस बाइक में हमें 124.45cc इंजन देखने मिलता है, जो 11.83BHP की पावर और 11 Nm का टार्क जनरेट करता है, शिक्स पीक ट्रांस्मिशन गेर बाउस इस साथ में, फ् इस बाइक का डिजाइन काफी सिंपल है, बट बीस्टी लूक इस बाइक से जरुर मिलता है, इस बाइक में हमें LED DRL, बल्ब, एडलाम, LED टेल लाम, सेमी डिटेल इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर और TVS GTT, ग्लाइट थू टेक्नलोजी जो लो स्पीड में भी एक्सलेरेशन को स्टेडी रखता है, without giving any throttle, इस बाइक में हमें 159.7 CC इंजन देखने मिलता है, जो 15.3 BHP की पाऊर और 13.9 Nm का टाउट जनेर करता है, विद 5-speed manual transmission gearbox, फ्रंट और रियर में डिस ब्रेक्स दिये गहा है, विद सिंगा चानले बेस और सस्पेंशन की बात करें, तो फ्रंट में इसको पिक suspension देखने को मिल जाता है, वही पर रियर में, gas charge dual shock absorber देखने मिल जाता है, इस बाइक के दो विद्यान से, जिनकी एक शोरूम पर ऐसे 99,020 रूपीज और 1.02 Lakhs, रिस्पेक्टिव ले में देखने को मिल जाता है, वेल, ऑन रोड आपको ए बाइक 1.2 Lakhs तक ज देखने को मिल जाता है, इस बाइक में LED headlamp, bird tell lamp, fully digital instrument cluster, single channel, ABS, sidestand inhibitor, और FZSFI में हमें Yamaha smart connect, X, Bluetooth enable take मिलता है, जो phone से connect होता है, और यह take हमें FZFI में देखने को नहीं मिलता है, बस यह एक छोटा सा difference हमें FZFI में देखने को मिल जाता है, इस बाइक में 149 CC इंजन देखने को म और रेर में भी, इस ब्रेक और MonoShock एजों पर दिया गया है, FZFI की X-Shotum price 1.6 lakhs है, और अंडोर यह 1.25 lakh तक मिलती है, और FZSFI की 3 वेरियंट्स है, जिनकी X-Shotum price 1.11 lakhs है, और अंडोर यह दोनों वेरियंट्स 1.33 lakhs तक मिल जाता है, विद 9 different color options, नम्बर 4, TVS Apache RTR 180, इस का डिजाइन है, TVS Apache RTR 160 से काफी सिमिलर है, दोनों बैक्स में हमें single style EBS, full LED lighting, semi-diltre instrument cluster, front and rear में disc brakes और SIM suspension, बस इस बाइक में 177.4 CC इंजन दिया गया है, जो 16.5 UHP की पावर, और 15.5 Nm का torque जनरेट करता है, 5-speed manual transmission gearbox के साथ में, इस बाइक का बस एकी वेरियंट है, जिसकी X-Sh देखने को मिल जाती है, नमबर 5, Bajaj Pulsar 150, Bajaj Pulsar 150 एक सबसे सस्ती, सबसे अच्छी टिकाउ और mileage देने वाली street bike है, जिसमें हमें काच्छा sporty सा look भी देखने को मिल जाता है, इस bike में हमें bulb headlamp, LED tail lamp, semi-digital instrument cluster और singhya channel EBS with front rear disc brakes and front metroscopic suspension, और rear में हमें dual gas charge shock absorber दिये गए है, इस देखने को मिल जाती है, और on-road ये वेरेट आपको 1.8 lakhs तक मिल जाता है, और ये bike आपको 12 डिफरेंट का रचा रचा हमें हमें देखने को मिल जाती है, नमबर 6, Bajaj Pulsar 180, इस bike का डिजाइन काफियत तक Bajaj Pulsar 150 जासे हमें हमें देखने को मिल जाता है, लेकिन थोड़ा स देखने को मिल जाते हैं, इस bike का 1.07 lakhs है, और on-road आपको ये bike 1.30 lakhs तक मिल जाती है, और ये bike आपको हर एक बजाज के आपको 4 डिफरेंट का राफ्रेंट में देखने को मिल जाती है, तो guys ये था part 1 जिसमें हमने first 7 naked street bike के बार में discuss करें, और हम और 7 bikes हमेरे बाकी है, जिसक क्योंकि यार, अगर मैं अभी सारे 14 bikes से गार में एक ही वीडियो में discuss करूँगा, तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, शायद से अभी बहुत लंबा हो चुका है, 5 या 7 मिनित से उपर ये वीडियो अभी चला गया होगा, मुझे पता नहीं, लेकिन जब अभी अभी बता है, वीडियो पसंदा है तो लाइक करें, जाए सालों तक शेर करो, ऐसी आटोमोर से लेकिन देखने के लिए इसाम को जरूर सब्स्ट्राइब करें, उस बेल आकन को भी प्रेस कीजिए, मतलब याप पर कोई भी वीडियो अप्लोड होते हैं, आप नोटिफार झालों